सौभाग्य से 90 सेकंड के भीतर किसी को भी प्रभावित करना संभव है। आगे हम यही जानेंगे कि किस तरह हम किसी को भी 90 सेकंड के भीतर आश्चर्यजनक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। हेलो brain book आर्मी, स्वागत है आप सभी का brain book चैनल में, जहां पर आप देख सकते हैं कंप्लीट बुक समरीज। आज का ये video Nicholas Boothman की किताब how to make people like you in 90 seconds or less पर आधारित है। इस video में हम जानेंगे कि किस तरह हम आकर्षक बन सकते हैं, कैसे 90 सेकंड्स के अंदर हम किसी को भी प्रभावित कर सकते हैं, किस प्रकार अच्छे संबंध बनाकर हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं। Nicholas Boothman ने इस किताब में सात Techniques बताए हैं और मैं एक एक करके आपको उन सभी Techniques के बारे में बताऊंगा। इस video के अंत में मैं बताए गए सभी महत्वपूर्ण बातों को संक्षिप्त में दोबारा दोहरा दूंगा ताकि इस video में बताई गई बातें आपको आसानी से याद रहें। तो इस video को अंत तक देखना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहली टेक्निक से। पहला, दूसरों के साथ जुड़ना। जब से मानव जाति का विकास हुआ है तब से हम कम्युनिटी या समुदाय में रहने के लाभ जानते हैं। प्रारंभिक मानव एक साथ मिलकर शिकार करते थे और भोजन की तलाश करते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि अकेले अकेले शिकार करने और काम करने की बजाय एक ग्रुप या समूह में वह बेहतर तरीके से काम कर सकते थे और जीवित रह सकते थे। दूसरों के साथ जुड़ने और एकजुट होने की यह गहरी इच्छा अभी भी हमारे साथ है। हम हमेशा दूसरों से मिलना और लोगों के आसपास रहना पसंद करते हैं, फिर चाहे वह कोई त्योहार हो या कोई पार्टी हो। यह मनुष्य का प्राकृतिक स्वभाव है और बस ऐसा नहीं है कि वह हमारा प्राकृतिक स्वभाव है, इसलिए हम लोगों के साथ जुड़ते हैं या हमें लोगों के साथ जुड़ना चाहिए, बल्कि लोगों के साथ जुड़ना हमारे स्वास्थ्य और सुरक्षा के लिए बहुत लाभदायक है। लेखक कहते हैं कि जो लोग दूसरों से मिलजुल कर रहते हैं और लोगों से अच्छे संबंध रखते हैं, उन लोगों की उम्र ज़्यादा लंबी होती है। Harvard school of health sciences की प्रोफेसर डॉक्टर लीजा बर्कमैन ने 7000 लोगों के एक समूह का 9 वर्षों तक अध्ययन किया। उनके रिसर्च से ये पता चला कि जिन लोगों के संबंध दूसरों से अच्छे नहीं होते और जो लोग किसी समूह या ग्रुप के साथ जुड़ना पसंद नहीं करते, उन लोगों की किसी बीमारी से मरने की संभावना उनकी तुलना में तीन गुना ज़्यादा होती है जिनके संबंध दूसरों से अच्छे होते हैं और जो दूसरों के साथ मिलजुल कर रहते हैं। लेकिन लोगों के साथ जुड़ने और नए दोस्त बनाने के लाभ केवल लंबी उम्र तक ही सीमित नहीं है। अच्छे संबंध जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए भी बहुत आवश्यक हैं। आप जीवन में जो भी सपने देखते हैं, चाहे वह एक अच्छी नौकरी हो, एक अच्छा पार्टनर हो या किसी अच्छी जगह घूमना हो, यदि दूसरों के साथ आपके संबंध अच्छे हैं तो आपको अपने सपनों को पूरा करने के बेहतर अवसर मिल सकते हैं। जैसे कि आपको अपने दोस्त से किसी अच्छी नौकरी के बारे में पता चल सकता है, या फिर यदि आप कहीं घूमना चाहते हैं तो हो सकता है कि आपके दोस्त की पहचान के कारण आपको किसी होटल में डिस्काउंट मिल जाए। तो दोस्तों, लोगों से जुड़ने के फायदे तो हम लोगों ने जान लिए, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि दूसरों से जुड़ना आसान है। वास्तव में यदि आपका और सामने वाले का कोई मिलता जुलता इंटरेस्ट ना हो तो नए लोगों से जुड़ना काफ़ी कठिन हो सकता है। जब भी आप किसी से मिलते हैं तो उसे प्रभावित करने के लिए आपके पास लगभग 90 सेकंड का समय होता है। अगर आप इस सीमित समय के अंदर उस व्यक्ति को प्रभावित ना कर पाए तो यह बहुत कठिन है कि आप उसे आगे प्रभावित कर पाएंगे। सौभाग्य से 90 सेकंड के भीतर किसी को भी प्रभावित करना संभव है। आगे हम यही जानेंगे कि किस तरह हम किसी को भी 90 सेकंड के भीतर आश्चर्यजनक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। दूसरा, अपनी शारीरिक हाव भाव पर ध्यान दें। अब आप यह जान चुके हैं कि किसी भी व्यक्ति के साथ बिताए गए शुरुआती पल नए संबंध बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपके कुछ बोलने से पहले ही लोग आपके प्रति शुरुआती धारणाएं बना लेते हैं। लेखक बूथमैन के अनुसार लोग जो सबसे पहली चीज आप में नोटिस करते हैं वह है आपका शरीर, आपकी आंखें, आपके चेहरे के हाव भाव। इन तीन चीजों के लिए आपके अंदर एक ओपननेस यानी खुलेपन की भावना का होना आवश्यक है। सबसे पहले अपने शरीर से शुरुआत करें। किसी को भी प्रभावित करने के लिए सबसे पहले आपका शरीर सीधे सामने वाले व्यक्ति की दिशा में होना चाहिए। इससे पता चलता है कि आप सामने वाले में और उसकी बातों में इंटरेस्टेड हैं और आप उससे बातचीत करना चाहते हैं। इसके बाद सीधा उनकी आंखों में देखें। सीधे सामने वाले की आंखों में देखकर बात करना ट्रस्ट या विश्वास जमाने का एक शानदार तरीका है। उसके बाद सामने वाले की तरफ देखते हुए हल्का सा मुस्कुराएं। अपने अंदर की सारी पॉजिटिविटी को अपनी मुस्कुराहट में झलकने दें। इससे सामने वाले व्यक्ति के अवचेतन मन में संदेश जाएगा कि आप ईमानदार और खुले विचारों वाले इंसान हैं। जब आप इन तीन प्रक्रियाओं द्वारा दूसरे व्यक्ति के मन में जगह बनानी शुरू कर देते हैं तो इसके बाद आप सामने वाले व्यक्ति को अपना परिचय दें। बहुत ज़्यादा सोच विचार ना करें और एक मधुर आवाज़ में हाय या हेलो के साथ सामने वाले का अभिवादन करें। फिर उस व्यक्ति को अपना पहला नाम यानी फर्स्ट नेम बताएं और उन्हें अपना परिचय देने के लिए प्रोत्साहित करें। एक बार जब वो अपना नाम बता दें तो तुरंत उनके नाम को दोहराएं ताकि यह सुनिश्चित हो जाए कि उस व्यक्ति का नाम आपके दिमाग में अच्छी तरह से बैठ जाए। उसका नाम लेकर कहें, आपसे मिलकर अच्छा लगा। इसके बाद बात करते हुए सामने वाले की तरफ हल्का सा झुक जाएँ ताकि दूसरे व्यक्ति को पता चले कि आप उससे बात करने में काफ़ी इंटरेस्टेड हैं। इस तकनीक का इस्तेमाल आप सामने वाले से हाथ मिलाते हुए भी कर सकते हैं। तीसरी तकनीक, सही रवैया अपनाएँ। जब किसी के ऊपर अच्छा प्रभाव डालने की बात आती है तो किसी मिलते जुलते इंटरेस्ट या हॉबी के बारे में बात करने से अच्छा और कुछ भी नहीं है। जब बात किसी के ऊपर अच्छा प्रभाव डालने की हो तो एक जैसी रुचियाँ या इंटरेस्ट मददगार होती हैं। जाहिर है कि हम लोग उन लोगों के साथ अच्छा तालमेल बना पाते हैं जो हमारी ही तरीके की किताबें पढ़ते हों या हमारी पसंदीदा स्पोर्ट्स टीम का समर्थन करते हों। पर जब दो लोगों में कोई समानता ना हो तब आपको क्या करना चाहिए? ऐसे में तालमेल बनाने के बहुत से तरीके हैं जो कि हम आगे की समरी में जानेंगे। पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ऐसा तालमेल बनाने के लिए आपको ज़रूरत है एक सही रवैये यानी कि सही एटीट्यूड की। यह समझना महत्वपूर्ण है कि आपका रवैया उपयोगी है या फिर वह बेकार है। एक उपयोगी रवैये का मतलब है कि आप जानते हैं कि आप अपनी बातचीत से क्या परिणाम हासिल करना चाहते हैं, जबकि एक बेकार रवैये का मतलब है कि आपको नहीं पता कि आप अपनी बातचीत से क्या परिणाम चाहते हैं। अगर आप एक अच्छा और उपयोगी रवैया दिखाएंगे तो अपने आप ही अपने हाव भाव से आप दूसरे व्यक्ति को आकर्षित कर सकते हैं, जबकि एक बेकार रवैया आपके हाव भाव में एक नेगेटिविटी पैदा कर देगा जो दूसरे लोगों को पसंद नहीं आएगा। इसलिए अगर आप दूसरों के साथ अच्छा तालमेल बनाना चाहते हैं तो आपको एक उपयोगी और सकारात्मक रवैये को अपनाना चाहिए। परंतु प्रश्न ये है कि आखिरकार आप ऐसे रवैया बना कैसे सकते हैं? एक सकारात्मक और उपयोगी रवैया इस बात से शुरू होता है कि आप यह तय करें कि आप अपने और दूसरे व्यक्ति के बीच हो रही बातचीत से क्या परिणाम चाहते हैं। इसलिए जब आप किसी से बातचीत शुरू करें तो आपको सबसे पहले ये जान लेना चाहिए कि आप क्या अंतिम परिणाम चाहते हैं और साथ ही यह भी तय करना चाहिए कि उस अंतिम परिणाम तक कुशलतापूर्वक पहुंचने के लिए आपको कैसी अप्रोच या दृष्टिकोण की आवश्यकता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आप छुट्टियां मनाने के लिए घर जा रहे हैं पर आपकी फ्लाइट कैंसिल हो गई है। ऐसे में यदि आपका रवैया बेकार है तो आप इस बात पर ध्यान देते रह जाएंगे कि आप एयरपोर्ट पर फंस गए हैं। यह एक नकारात्मक रवैया है जिसके चलते आप एयरलाइन के स्टाफ के ऊपर चिल्ला सकते हैं ताकि आपको तुरंत दूसरी फ्लाइट दी जाए। इसके विपरीत अगर आप एक पॉजिटिव और उपयोगी रवैया अपनाते हैं तो आपका ध्यान इस पर होगा कि किस तरह से आपको किसी प्रकार की मदद मिल जाए। आप ये सोचेंगे कि कौन सा व्यक्ति दूसरी फ्लाइट पकड़ने में आपकी मदद कर सकता है।
आपके चीखने चिल्लाने से शायद आपको मदद ना मिले, परंतु आपके पॉजिटिव रवैये और हाव भाव से आपको मदद ज़रूर मिल सकती है। संक्षेप में हम इसे इस तरह समझ सकते हैं कि जब आप यह तय कर लेते हैं कि आप अपनी बातचीत से एक सकारात्मक परिणाम चाहते हैं, तब आप अपने आप ही ऐसी बॉडी लैंग्वेज और मुस्कुराहट को अपना लेते हैं जिससे लोग आपको पसंद करते हैं और आपकी मदद करने के लिए तैयार हो जाते हैं। चौथी टेक्निक, एक प्रभावशाली बॉडी लैंग्वेज अपनाएँ। अभी तक आपने जाना कि एक सकारात्मक रवैया एक प्रभावशाली बॉडी लैंग्वेज की नींव है, परंतु प्रभावशाली बॉडी लैंग्वेज आखिर होती क्या है? लेखक Nicholas Boothman के अनुसार बॉडी लैंग्वेज को दो प्रकार में बांटा जा सकता है, ओपन बॉडी लैंग्वेज और closed body language. Open body language आपकी भावनाओं को प्रकट करता है जो दूसरे व्यक्ति को यह संकेत देती है कि आप उससे बातचीत करने के लिए केवल तैयार ही नहीं बल्कि उत्सुक भी हैं। फलस्वरूप जब दो व्यक्ति एक दूसरे की तरफ देखकर बातचीत शुरू करते हैं तो वह एक गहरा कनेक्शन बना लेते हैं और उनके बीच आपसी विश्वास बढ़ता है। इसके विपरीत क्लोज्ड बॉडी लैंग्वेज निराशा, घबराहट या किसी तरह की बाधा का इशारा देते हुए भावनाओं को बचाने का काम करती है। हाथ बांधना एक बहुत ही आम तरीका है जिससे हम अपनी भावनाओं को बचाने का काम करते हैं। किसी व्यक्ति से बात करते समय दूसरी तरफ देखना या टेढ़ा घूमना भी क्लोज्ड बॉडी लैंग्वेज का एक संकेत है। ओपन बॉडी लैंग्वेज सिर्फ शरीर से ही संबंधित नहीं है, वह आपके चेहरे के हाव भाव से संबंधित भी है। उदाहरण के तौर पर एक ओपन बॉडी लैंग्वेज वाला चेहरा मुस्कुराता हुआ, नजरें मिलाता हुआ और स्पष्ट भाव दिखाता हुआ होता है। वहीं एक क्लोज्ड बॉडी लैंग्वेज वाले चेहरे पर कठोर भाव होते हैं और व्यक्ति नजरें मिलाने से बचता है। UCLA psychology professor Albert Mehrabian communication के क्षेत्र में एक जानी मानी हस्ती हैं और उनके अनुसार व्यक्ति की विश्वसनीयता तीन चीजों से तालमेल पर निर्भर करती है: आवाज, शब्द और दृष्टि। दूसरे शब्दों में कहें तो आप क्या बोल रहे हैं, आप कैसे बोल रहे हैं और आपका शरीर क्या संकेत दे रहा है। इन तीन चीजों का तालमेल होना बहुत जरूरी है। पांचवी तकनीक, तालमेल बिठाने की कला। दूसरों की नकल करना मनुष्य का एक साधारण स्वभाव है। असल में आपको यह एहसास भी नहीं होता कि आप जिस दिन से पैदा हुए उस दिन से अपने आप को दूसरों के साथ जोड़ रहे हैं। जैसे एक बच्चे का शरीर उसकी माता के साथ अपने आप एक तालमेल बना लेता है। तालमेल बनाने की यह आदत जीवन भर हमारे साथ रहती है। जैसे कि एक व्यक्ति की कपड़ों की पसंद उसके जीवन साथी से प्रभावित होती है। पर ऐसा क्यों होता है? दरअसल अपने आप को दूसरों के अनुकूल बनाना पूरी तरह से प्राकृतिक है।
जैसे कि यदि कोई आपकी तरफ देखकर मुस्कुराता है तो आप भी उसकी तरफ देखकर मुस्कुराते हैं। वैसे ही दूसरे व्यक्ति की उबासी देखकर आप उबासी लेने लगते हैं। यह तालमेल हमारे जीवन का एक प्रमुख हिस्सा है और खासकर जब बात दूसरों के साथ संबंध बनाने की हो तो यह बहुत महत्वपूर्ण है। आखिरकार हमें वही व्यक्ति पसंद आते हैं जिनसे हमारा अच्छा तालमेल बन जाता है और जो हमारे जैसे होते हैं। बहुत सारे रिसर्चेस से यह पता चला है कि हम लोग उन लोगों के साथ काम करना और घूमना पसंद करते हैं जो हमारी तरह दिखते या फिर हमारे जैसे स्वभाव वाले होते हैं। पर जब बात किसी को आकर्षित करने की हो तब इस तालमेल का क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि आप बड़ी सावधानी पूर्वक और बारीकी से दूसरे व्यक्ति के चेहरे के हाव भाव, उनके बोलने के तरीके और उनके उठने बैठने की तरीके की नकल करने लगते हैं। तालमेल बनाना एक महत्वपूर्ण प्रतिभा भी है, विशेष रूप से सेल्स का काम करने वाले लोगों के लिए। सेल्स के लिए ज़रूरी है कि सेल्स पर्सन और क्लाइंट के बीच अच्छा तालमेल हो। छठी तकनीक, सही सवाल पूछना और ध्यानपूर्वक सुनना। अब तक आपने यह सीख लिया कि बातचीत करते समय कैसे आप दूसरे व्यक्ति को अपने हाव भाव और अपनी आवाज़ के जरिए खुश कर सकते हैं, पर इसके अलावा यह भी महत्वपूर्ण है कि आप अपनी बातचीत के दौरान क्या बोलते हैं। तो चलिए जानते हैं कि आप अपनी बातचीत को सही दिशा में कैसे लेकर जा सकते हैं। लेखक Nicholas Boothman कहते हैं कि किसी भी बातचीत को शुरू करने का सबसे अच्छा तरीका है सवाल पूछना। सवाल दो तरीके के हो सकते हैं, ओपन और क्लोज्ड। ओपन प्रश्न ऐसे प्रश्न होते हैं जो दूसरे व्यक्ति को बात करने के लिए बढ़ावा देते हैं। मान लीजिए कि आप किसी होटल में हैं और किसी अनजान व्यक्ति से बात करने का प्रयत्न कर रहे हैं। ऐसे में आप दूसरे व्यक्ति से कह सकते हैं कि यह एक अच्छा होटल है, आपको क्या लगता है कि यहाँ का शेफ कहाँ से होगा? ओपन सवालों के लिए आपको ऐसे शब्दों का प्रयोग करना चाहिए जिससे कि सामने वाला व्यक्ति बातचीत का हिस्सा बन जाए, जैसे कि कौन, कब, कहाँ, कैसे, क्यों आदि। इसके विपरीत क्लोज सवाल ऐसे सवाल होते हैं जिनका सिर्फ हाँ या ना में जवाब होता है। यह प्रश्न सामने वाले व्यक्ति को आपके बातचीत का हिस्सा नहीं बनाते हैं। जैसे कि अगर आपने सामने वाले व्यक्ति से पूछा है कि क्या आप यहाँ अक्सर आते हैं, ऐसे में जवाब हाँ या ना ही हो सकता है। इसलिए यह बेहतर होता है कि बातचीत बढ़ाने के लिए आप ओपन सवालों का प्रयोग करें। यहाँ यह समझना जरूरी है कि सही सवाल पूछना ही काफी नहीं होता, जरूरत होती है एक्टिव लिसनिंग की, जिसका अर्थ है कि आप दूसरे व्यक्ति की कही गई बातों का ध्यान दें और उन बातों में छुपे उस व्यक्ति की भावनाओं को भी समझें। ऐसा करने के लिए आपको अपने कानों के साथ अपनी आंखों का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। हमेशा दूसरे व्यक्ति की तरफ देखकर उनकी बात सुननी चाहिए और जब आप उनकी बात से सहमत हों तो अपना सिर हिलाकर आपको अपनी सहमति व्यक्त करनी चाहिए। जब आप कोई बात कहना चाहते हैं तो हमेशा याद रखना चाहिए कि पहले दूसरे व्यक्ति की बात को खत्म होने दें, उसके बाद उत्सुकता से उस बात का जवाब दें। सातवीं तकनीक, संवेदी प्राथमिकताओं का पता लगाना। रिचर्ड बैंडलर और जॉन ग्रिंडर न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग यानी एनएलपी नामक बातचीत करने की एक प्रक्रिया के संस्थापक हैं। सन 1970 में उन्होंने अपने रिसर्च में पाया कि लोग अपने बातचीत की दुनिया को विजुअल यानी देखकर, ऑडिटरी यानी सुनकर या काइनेस्थेटिक यानी मांसपेशियों की गतिविधि के जरिए ही महसूस करते हैं। हर व्यक्ति अपने जीवन में इन तीन में से किसी न किसी का उपयोग करता है, लेकिन इन तीन में से एक चीज जीवन भर व्यक्ति के नजरिए पर प्रभाव डालती है, जिसे हम डोमिनेंट सेंस कहते हैं। जब आप यह जान जाते हैं कि तीनों में से कौन सी एक चीज आपकी बातचीत करने के तरीके में ज्यादा पाई जाती है, तो दूसरों के साथ तालमेल बनाना आपके लिए आसान हो जाता है। जो लोग ज्यादातर विजुअल वाले होते हैं, वे इस बात का ध्यान देते हैं कि चीजें कैसी दिखती हैं और वे चित्रों में सोचते हैं। वह बहुत अच्छे तरीके से कपड़े पहनते हैं और बहुत जल्दी-जल्दी बोलते हैं। ऑडिटरी वाले लोगों को बातचीत करना पसंद होता है। वह आराम से अपने आप को व्यक्त करते हुए बात करते हैं। ज्यादातर ऐसे लोग वकील, टीचर या मीडिया में काम करने वाले होते हैं। वह शब्दों पर और आवाज पर बहुत ध्यान देते हैं। काइनेस्थेटिक पर ध्यान देने वाले लोगों को ठोस चीजें पसंद होती हैं जिन्हें वह महसूस कर सकते हैं। इनकी आवाज़ धीमी होती है और वह बहुत ही धीरे-धीरे बात करते हैं। जब आप दूसरे व्यक्ति के डोमिनेंट सेंस के हिसाब से उनसे बातचीत करते हैं तो वह व्यक्ति आपको और ज़्यादा पसंद करता है। जैसे कि शब्दों पर ध्यान देने वाले लोगों के साथ अगर आप स्पष्ट और अच्छी आवाज़ में बात करें या काइनेस्थेटिक पर ध्यान देने वाले लोगों के साथ अगर आप भावनात्मक तरीके से बात करेंगे तो ऐसे लोग आपको अवश्य पसंद करेंगे। अब बात आती है कि आप ऐसे कैसे पता लगा सकते हैं कि दूसरे व्यक्ति का डोमिनेंट सेंस क्या है। यह जानने के लिए आपको उस व्यक्ति की आँखों की ओर देखना होगा। यदि आप किसी से पूछते हैं कि उनकी छुट्टियाँ कैसे बीती, तो एक विजुअल आदमी दाएं बाएँ देखेगा, जैसे कि वह अपना जवाब देख रहा है। वहीं एक ऑडिटरी व्यक्ति दाएं बाएँ अपने कानों की तरफ देखेगा और काइनेस्थेटिक व्यक्ति नीचे या अपने हाथों की तरफ देखेगा। दूसरे शब्दों में कहें तो अगर आपको पता ना चले कि आपको दूसरे व्यक्ति से कैसे बात करनी है तो आपको उनकी आँखों में देखना चाहिए।
ऐसा करने से आप यह समझ जाएंगे कि वह किस प्रकार के व्यक्ति हैं और आप अपनी बातचीत को उसी अनुसार ढाल सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि इस video के अंत में मैं दिए गए सारे महत्वपूर्ण पॉइंट्स को दोबारा दोहराऊंगा, तो चलिए सारी महत्वपूर्ण बातों पर एक बार फिर से नजर डाल लेते हैं। लोगों के साथ जुड़ना हमारे स्वास्थ्य और सुरक्षा के लिए बहुत लाभदायक है। जो लोग दूसरों से मिलजुल कर रहते हैं और लोगों से अच्छे संबंध बनाकर रखते हैं, उन लोगों की उम्र ज़्यादा लंबी होती है। लोग जो सबसे पहली चीज़ आप में नोटिस करते हैं वह आपका शरीर, आपकी आंखें और आपके चेहरे के हाव भाव। जब आप यह तय कर लेते हैं कि आप अपनी बातचीत से एक सकारात्मक परिणाम चाहते हैं, तब आप अपने आप ही ऐसी बॉडी लैंग्वेज और मुस्कुराहट को अपना लेते हैं जिससे लोग आपको पसंद करते हैं। अगर आप दूसरों के साथ अच्छा तालमेल बनाना चाहते हैं तो आपको एक उपयोगी और सकारात्मक रवैये को अपनाना चाहिए। हम लोग उन लोगों के साथ काम करना और घूमना पसंद करते हैं जो हमारी तरह दिखते हैं या फिर हमारे जैसे स्वभाव वाले होते हैं। बातचीत बढ़ाने के लिए आप ओपन सवालों का प्रयोग करें। ओपन सवालों के लिए आपको ऐसे शब्दों का प्रयोग करना चाहिए जिससे कि सामने वाला व्यक्ति बातचीत का हिस्सा बन जाए, जैसे कि कौन, कब, कहाँ, कैसे, क्यों इत्यादि। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको how to make people like you in 90 seconds और लेस किताब पर बना ये video बहुत पसंद आया होगा। इस video को लाइक और शेयर करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग बुक समरीज और नॉलेज से भरे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल brain book को सब्सक्राइब करें। मैं जल्दी आपके लिए एक नया video लेकर आऊंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले video में। आपका समय शुभ हो।